सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अक्टूबर माह में हमें तीन कोर्स करने हैं और वे तीनों कोर्स हैं कोर्स नंबर सात जिसका नाम है विद्यालय प्रक्रियाओं में जेंडर समावेशन। कोर्स नंबर आठ, विद्यालय नेतृत्व अवधारणा एवं अनुप्रयोग और कोर्स नौ व्यावसायिक शिक्षा। जो सबसे ज़्यादा समस्या आ रही है हमारी, वो आ रही है व्यावसायिक शिक्षा पे। इस पे आ रही है सबसे ज़्यादा समस्या, क्योंकि ये वाली जो कोर्स है ये बहुतों के फ़ोन पे अपलोड नहीं हो पा रहा है। अगर किसी के फ़ोन पे अपलोड हो रहा है और वो वहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। और कोर्स नंबर सात और आठ में ये समस्या आ रही है कि वहाँ पर ये कोर्स अपलोड हो जा रहे हैं, लेकिन वहाँ पर आगे नहीं बढ़ रहे हैं, वहाँ पर unable to load the content आ रहा है। तो ये दो जो समस्या हैं वो हम इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताएंगे कि इससे कैसे आप निजात पा सकते हो। तो सबसे पहले हम कोर्स नौ को देख लेते हैं। तो कोर्स नौ अगर आपका अपलोड नहीं हो रहा तो आप इस पर इसको लिंक को यहाँ पे कॉपी करें। लिंक कॉपी यहाँ पे ऑप्शन आ गया है। आप इसको यहाँ से क्लोज करने के बाद आप यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र पे जाएंगे। तो क्रोम ब्राउज़र को यहाँ पे आप ओपन कर लेंगे और जैसे आपका ये ब्राउज़र ओपन हो गया उस लिंक को आप यहाँ पे पेस्ट कर देंगे ऊपर। तो यहाँ पे आप इसको पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे लिंक पेस्ट हो गया। अब इससे आगे इसको बढ़ाएंगे तो जैसे आप इसको आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा साइन इन विद गूगल। तो साइन इन गूगल आएगा। उसके बाद आप यहाँ पे अपना जिस ईमेल से आपने आईडी बनाई थी उस आईडी को यहाँ पे यूज़ करेंगे। जैसे मैंने ये आईडी चुनी थी, जैसे मैं इस आईडी को क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, एक दीक्षा आ रहा है, क्रोम आ रहा है। तो आपको जो कोर्स है आपको दीक्षा ऐप में ले जाना है, ना कि क्रोम में। अगर आप क्रोम में करोगे तो आपकी आईडी में ये कोर्स नहीं आएगा, आप पूरा कोर्स कर लोगे ना तो आपका सर्टिफिकेट इसमें शो होगा ना कुछ होगा। तो आपको कोर्स को दीक्षा ऐप में अपलोड करना है। तो दीक्षा ऐप को यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो ये कोर्स आप देखेंगे कि दीक्षा ऐप में आ जाएगा। ये देखिए ये ओपन हो रहा है और ये कोर्स यहाँ पर आ गया होगा। हम जिसको चेक करते हैं ये कोर्स कहाँ पे आया है, तो कोर्स का ये आइकन है, इससे हम क्लिक करके देख सकते हैं। तो ये देखिए ऊपर दिखा रहा है यूके व्यावसायिक शिक्षा, तो ये कोर्स हमारा यहाँ पर आ गया है। तो आप लोग भी इसी जो मैंने प्रक्रिया बताई इसी प्रकार करेंगे तो आपका कोर्स यहाँ पर आ जाएगा। इसी प्रकार जो enable the load the content है उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन पर जहाँ पे आपका दीक्षा ऐप है इसको आप सेलेक्ट करेंगे और इसको अनइंस्टॉल कर देंगे। तो इससे क्या होगा, आपका जो दीक्षा ऐप है वो पूरा का पूरा रिमूव हो जाएगा। लेकिन इसको करने से पहले एक चीज़ का ध्यान रखेंगे आप कि आपने दीक्षा ऐप को कैसे रजिस्टर किया था, वो सबसे इम्पोर्टेंट है। रजिस्टर करते समय आपने पासवर्ड दिया था या आपने दीक्षा के अंदर कोई आईडी बनाई या आपने जो जीमेल है या गूगल मेल है उसके माध्यम से अपने फ़ोन पे रजिस्टर्ड किया। कुछ लोगों ने पासवर्ड बना रखे हैं, कुछ लोगों ने फ़ोन के माध्यम से रजिस्टर कर रखा है। तो जब आप इसको रिमूव करेंगे अपने फ़ोन से तो ये जब आप दोबारा इसको प्ले स्टोर में जाके इसको अपलोड करना होगा। प्ले स्टोर में जाके इसको दोबारा जब डाउनलोड करेंगे या अपलोड करेंगे तो आपको फिर वही सारी प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा जो आपने स्टार्टिंग में दीक्षा ऐप में रजिस्टर करते समय की थी। तो इससे क्या होगा कि ये दोबारा आपसे लॉगिन आईडी मांगेगा, तो वहाँ पर आपको अपना पासवर्ड, अगर आपने पासवर्ड से बनाया तो पासवर्ड देना होगा, अगर आपने मेल के माध्यम से करा है विदाउट पासवर्ड किया तो उसके माध्यम से आप कर लेंगे। तो इस प्रक्रिया से क्या होगा कि आपकी जो टेम्परेरी फाइल्स होती है दीक्षा के अंदर वो रिमूव हो जाएंगी सारी, और आपके जो अनेबल लोड द कंटेंट जो भी ऑप्शन आ रहे थे वो सारे के सारे जो भी कोर्स है वो आसानी से प्ले होने लगेंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से जो दो समस्याएं मैंने आपको बताई थी उनका हल हो जाना चाहिए, और आने वाले समय में अगर कोई अन्य प्रकार की समस्या आएगी तो उससे संबंधित वीडियो बनाकर आपको प्रेषित किया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद और अपने कोर्स को जारी रखें।